स्वागत आपका हमारे चैनल प्रेडिक्शन माई इलेवन में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो रेंजर्स और डीवीई के बीच में ये फोर्टीन टी टेन मैच खेला जाएगा। साथ ही में हम बात करेंगे दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में, लास्ट के मैचेस के प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के बारे में और हम बनाएंगे सिक्स ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की टीम। तो आपको वीडियो को पूरा देखना, अगर आप वीडियो को पूरा देखते हो तो मुझे पूरी उम्मीद है इस वीडियो से आप खुद से भी ड्रीम इलेवन टीम्स बना सकते हो और आप अच्छा अमाउंट विन कर सकते हो। वीडियो को लाइक नहीं किया तो भाई वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहले बात करेंगे टेलीग्राम ग्रुप के बारे में। अगर अब तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, फ्री में आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लिंक से ज्वाइन नहीं कर पा रहे हो तो प्रेडिक्शन माई इलेवन ऑफिशियल ही हमारे चैनल का नाम है, आप टेलीग्राम पर सर्च करके भी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। टॉस होने के बाद में आपको यहाँ पे अपडेट ड्रीम इलेवन की स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम दी जाएगी। फोर्टीन टी टेन मैच की बात करते हैं। ये मैच खेला जाएगा अर्नोज वेले स्पोर्टिंग वेस्ट इंडीज के ग्राउंड में। इस ग्राउंड की जो पिच रहती है बैट्समैन को सपोर्ट करती है एंड स्लो बॉलर्स को सपोर्ट करती है। ग्राउंड ज़्यादा बड़ा नहीं है। एवरेज स्कोर की बात करते हैं फ्रेंड्स तो 78 का रहता है, लेकिन अगर इस मैच में डीवीई की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको 100 प्लस स्कोर देखने को मिल सकता है। टीम बहुत ही शानदार है, सारे बल्लेबाज बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, तो मुझे पूरी पूरी उम्मीद है डीवीई की टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो आपको बड़ा स्कोर देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स बात करते हैं कि इस मैच में रेंजर्स की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है और साथ ही में बात करेंगे लास्ट के चार मैच के प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के बारे में। वोल्टर को लास्ट की अगर मैं दो मैच की बात करूँ तो ओपनिंग बल्लेबाजी करने का मौका मिला, एक मैच में पाँच रन और दूसरे मैच में बनाए छत्तीस रन। ठीक ठाक बल्लेबाजी कर सकता है तो आप चाहो तो अपनी टीम में ले सकते हो। विलियम्स की बात करते एक भी मैच में अभी तक अच्छा परफॉर्म नहीं किया। अगर खेलता है तो आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो क्योंकि आपके लिए डिफरेंशियल पिक हो सकता है। हाई चांस है कि विलियम्स को टीम ड्रॉप भी कर सकती है इस मैच में। वाइने हार्पर की बात करते हैं, टीम के विकेट कीपर है और बहुत ही शानदार बल्लेबाज है। लास्ट के दो मैच का आप परफॉर्म देख सकते हो, तैंतीस रन और अट्ठाईस रन, बहुत ही अच्छा फॉर्म में है। आगे बात करने वाले हम थॉमस के बारे में। थॉमस के अगर मैं तीन मैच के परफॉर्म की बात करूँ तो छब्बीस रन, चौबीस रन और लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गया था, लेकिन अच्छा बल्लेबाज है, आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। केसरिक विलियम की बात करते हैं, इंटरनेशनल प्लेयर है, लेकिन अभी तक एक भी मैच में अच्छा परफॉर्म नहीं किया। सिर्फ पहले मैच में एक विकेट लिया था और लास्ट के तीनों मैच में एक भी विकेट नहीं ले पाया और ऊपर बल्लेबाजी भी करता है। इस मैच में मुझे पूरी उम्मीद है कि केसरिक विलियम्स एक या दो विकेट निकाल सकता है, बाकी बैटिंग से भी आपको कुछ पॉइंट दिला सकता है। बात करते हैं डेल पेचे की, तो आप इनका परफॉर्म देख सकते हो लास्ट के चार मैच का दो विकेट, एक विकेट और लास्ट के दोनों मैचों में कोई भी विकेट नहीं मिला। डेल पेचे साथ में ठीक ठाक बल्लेबाजी भी कर सकता है। जॉर्डन सैमुअल की बात करते हैं तो अभी तक बैटिंग करने का मौका इनको नहीं मिला। बाकी यहाँ से विंस्टोन सैमुअल की बात करते हैं तो एक मैच में लिया एक विकेट, बाकी तीनों मैच में इनको एक भी विकेट नहीं मिला। किमाली विलियम्स की बात करते हैं, शुरुआत के दो मैचों में एक एक विकेट लिया था, लेकिन लास्ट के दोनों मैचों में इनको कोई भी विकेट नहीं मिला, लेकिन बॉलर शानदार, आप ट्राई कर सकते हो। कोटले की बात करते हैं तो स्टार्टिंग के तीनों मैचों में एक भी विकेट नहीं मिला और लास्ट में जो बॉलिंग करने का इनको मौका नहीं मिला था। बाकी यहाँ से प्रोविडेंस की बात करते हैं, आप देख सकते हो जीरो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट और लास्ट मिनट में कोई भी विकेट नहीं मिला। बाकी बॉलर शानदार है, आप चाहो तो अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। तो ये प्लेइंग इलेवन रही थी रेंजर्स की लास्ट मैच में। किस प्लेयर ने कैसा परफॉर्म किया है वो भी आप आराम से देख सकते हो। और लास्ट के टीम चारों मैच हार के आ रही है तो अपने प्लेइंग इलेवन में दो से लेकर तीन चेंजेस कर सकती है। चेंजेस के बारे में मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पे बता दूंगा टॉस होने के बाद में, तो आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो बात करते हैं कि इस मैच में DVE की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है और साथ ही में हम बात करने वाले हैं लास्ट के चार मैच के प्लेयर्स के परफॉर्मेंस के बारे में। डेरोन ग्रेव्स ऑलराउंडर है, साथ में बॉलिंग बैटिंग करता है, तो आप परफॉर्म देख सकते हो लास्ट के चार मैच में दो विकेट, एक विकेट और लास्ट के दोनों मैच में कोई भी विकेट नहीं लिया। एक मैच में सत्ताईस रन बनाती है और एक मैच में बनाते सोलह रन। बहुत ही शानदार प्लेयर है और हर मैच में अच्छा परफॉर्म करता है और विकेट भी लेता है बॉलिंग करके। तो आप चाहो तो ग्रैंड लीग में या स्मॉल लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हो। रोमानो पीरे की बात करते हैं फ्रेंड्स, छियालीस रन, जीरो रन, इकतालीस रन और उनतालीस रन, ये इनका परफॉर्मेंस है इस टूर्नामेंट में। बहुत ही अच्छे फॉर्म में और आपको दूर से अपनी टीम में पिक करना है। यहाँ से ये दोनों आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ जाएंगे। ऊपर की बात करते हैं तो उन्नीस रन, इक्कीस रन, सात रन, दो विकेट और अट्ठारह रन बनाते हैं। लास्ट मैच में बॉलिंग से विकेट नहीं मिला। कभी कभी बॉलिंग करते हैं और साथ में अच्छी खासी बैटिंग भी करते हैं, तो आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। यहाँ से बात करते हैं लिंडन जेम्स की, जो टीम के कैप्टन भी है। जीरो रन, एक रन, चौदह रन और लास्ट में जो बनाते हैं तेईस रन। अब मैं आपको यहाँ से बता दूं, लिंडन जेम्स को तभी बैटिंग करने का मौका मिलता है तब ऊपर से एक या दो विकेट जल्दी गिरते हैं, क्योंकि हाई चांस में क्या होता है, ग्रेव्स, पीरे और ऊपर ये तीनों बल्लेबाज ही मैच को करते हैं फिनिश या सात से लेकर आठ ओवर तक बैटिंग करते हैं। तो नीचे से जो ये बैट्समैन है इनको हाई चांस में बैटिंग करने का मौका नहीं मिलता। तो आपको ध्यान रखना, जब भी आप टीम बनाओ तो ऊपर के इन तीन बल्लेबाज को आपको अपने हर टीम में पिक करना है और आपको पिक करना है डीन ब्राउने को। डीन ब्राउने का बैटिंग ऑर्डर ऊपर नीचे होता रहता है। अगर सात से लेकर आठ ओवर की बल्लेबाजी करते हैं ऊपर के तीन बल्लेबाज, तो फिर आउट होने के बाद में डीन ब्राउने ऊपर सीधा बैटिंग करने आता है और डीन ब्राउने हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग भी करता है, तो आपको बैटिंग और बॉलिंग से पॉइंट दिला सकता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ऊपर के ये तीन बल्लेबाज बहुत शानदार परफॉर्म करते हैं हर मैच में। तो आप जेम्स लिंडे को ट्राई करना चाहो तो आप ऊपर में से एक या दो बल्लेबाज को ड्रॉप करना। अगर आपको लगता है ऊपर से विकेट गिरेंगे तभी आपको अपनी टीम में लिंडन जेम्स को अपनी टीम में लेना है। डीन ब्राउने का मैंने आपको बता दिया, परफॉर्म आप इनका देख लो, जीरो विकेट, इकतीस रन, जीरो विकेट, छः रन और लास्ट मैच में बनाते सत्ताईस रन, एक विकेट भी लिया था। तो आपको अपनी टीम में डीन ब्राउने को जरूर से पिक करना है, बहुत ही शानदार ये प्लेयर है। एलेक्स सैमुअल की बात करते एक ही मैच में बल्लेबाजी करने का मौका मिला, बनाते चार रन। टोनी मैथ्यूज को अभी तक बॉलिंग और बैटिंग कुछ भी करने का मौका नहीं मिला है। लुक विल्सन की बात करते हैं, हर मैच में बंदे ने विकेट लिए, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट और एक विकेट आपको अपनी टीम में जरूर से पिक करना है। बाकी रयान विलियम्स की बात करते हैं, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट और एक विकेट, इन दोनों बॉलर ने हर मैच में विकेट निकाले। दोनों बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी यहाँ से सेंडोर विलियम्स की बात करते हैं, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और एक विकेट। तो ये प्लेइंग इलेवन थी लास्ट मैच में डीवीई की। किस प्लेयर ने कैसा परफॉर्म किया है वो भी आप आराम से यहाँ पे देख सकते हो। टीम बहुत ही शानदार है और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है ये मैच डीवीई की टीम विन करने वाली है और हो सकता है टीम वन साइडली भी मैच को विन कर सकती है। तो आपको करना क्या है, आपको छः या सात प्लेयर्स तो लेने हैं डीवीई की तरफ से और आपको अपनी टीम में चार या पाँच प्लेयर्स को पिक करना है रेंजर्स की टीम में। अगर आप इस तरीके से टीम्स बनाते हो छः ग्रैंड लीग की टीम और आप रिकॉर्ड के हिसाब से बनाओगे तो मुझे पूरी उम्मीद है इस मैच में आप ग्रैंड लीग भी विन कर सकते हो या ग्रैंड लीग में आप कुछ बड़ा विन कर सकते हो। अगर मैं यहाँ से आपके लिए ऐसे प्लेयर्स की बात करूँ जो कि इस मैच में हाई चांस है ना तो बैटिंग करेंगे ना बॉलिंग करेंगे, तो जो फर्स्ट नाम है एलेक्स सैमुअल, टोनी और मैथ्यूज, ये तीन प्लेयर का आपको ध्यान रखना, आपको अपनी टीम में इन तीनों को नहीं पिक करना है। अगर मैं ऊपर से बात करूँ रेंजर्स की टीम तो यहाँ से जॉर्डन सैमुअल का भी कंफर्म नहीं है, बैटिंग करेंगे या नहीं करेंगे, बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे। तो इन चार प्लेयर का आपको ध्यान रखना है, आपको अपनी टीम में इन चारों प्लेयर को नहीं लेना है। आगे बात करते हैं स्मॉल लीग और हेड टू हेड की लीग में आप कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हो। ऊपर ग्रेव्स और पीरे, ये तीनों सेफ, आपको इन तीनों में से ही किसी दो को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है। ग्रैंड लीग चॉइस की बात करते हैं तो विलियम्स हो गए, डेल पेचे हो गया और लुक विल्सन, ये तीनों आपके लिए बेस्ट। आप चाहो तो ग्रैंड लीग में इनको ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। बाकी अगर अब तक आपको वीडियो अच्छा लगा तो भाई वीडियो को लाइक और आप एक चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। फ्रेंड्स बात करते हैं जो मैंने आपके लिए छः ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की टीम बनाई। मैच बहुत ही बड़ी है, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहो तो आप बड़े तरीके से इन्वेस्ट कर सकते हो। मुझे पूरी पूरी उम्मीद है डीवीई की टीम इस मैच को विन करने वाली है। तो मैंने आपको जो वीडियो में बताया, अगर आप उस तरीके से टीम्स बनाते हो और छः ग्रैंड लीग की टीम बनाओगे तो मुझे पूरी पूरी उम्मीद है इस मैच में आप कुछ बड़ा विन करने वाले हो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट टीम के बारे में। विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास यहाँ पे तीन ऑप्शन, सैमुअल का ऑप्शन है, बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है। हार्पर कंफर्म है कि फर्स्ट डाउन बल्लेबाजी करेगा तो आप अपनी टीम में हार्पर को ले सकते हो। जेम्स का मैंने आपको बता दिया, आपको तभी जेम्स को अपनी टीम में लेना है तब आपको डीवीई की तरफ से एक या दो प्लेयर को अगर आप ड्रॉप करते हो तभी आपको अपनी टीम में जेम्स को लेना है, तभी इनको बल्लेबाजी करने का मौका मिलेगा। बाकी इनको बल्लेबाजी करने का मौका बहुत ही कम चांस में मिलता है, तो आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। हार्पर को मैंने अपनी टीम में लिया जो कि फर्स्ट डाउन बल्लेबाजी करता है और शानदार फॉर्म में भी है। बैट्समैन की बात करते हैं, वोल्टर्स को मैंने अपनी टीम में लिया है, पीरे को अपनी टीम में पिक किया और यहाँ से थॉमस ये रहेंगे मेरे तीन बल्लेबाज। बाकी सैमुअल का और यहाँ से होने तो नहीं खेलेंगे, सैमुअल का बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है। और ऑप्शन की बात करूँ तो टोनी का मैंने आपको बता दिया, इनका भी बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं। और विलियम्स ने लास्ट के दो मैचों में ओपनिंग बल्लेबाजी की, हालांकि इतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो। अगर इस मैच में खेलते हैं और ओपनिंग बल्लेबाजी करते हैं, अगर अच्छा स्कोर करेगा तो आपको ग्रैंड लीग में अच्छा अमाउंट विन करवा सकता है। ऑलराउंडर्स की बात करते हैं तो ग्रेव्स को मैंने अपनी टीम में लिया है, ब्राउन को लिया और हुपर को लिया, ये रहेंगे मेरे तीन ऑलराउंडर्स। अगर और ऑप्शन की बात करूं तो आपके लिए सैमुअल सेफ नहीं है क्योंकि बहुत नीचे बैटिंग करते हैं और साथ में एक से लेकर दो ओवर की बॉलिंग कराते हैं, तो आप चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। बाकी मैंने आपको बता दिया मैथ्यूज़ का और कोटले का, इनका भी बैटिंग ऑर्डर कंफर्म नहीं है और बॉलिंग करते हैं या नहीं ये भी कंफर्म नहीं है। बात करते हैं यहाँ से बॉलिंग सेक्शन के बारे में तो डेल पेस्टे को मैंने अपनी टीम में लिया है, विलियम्स को मैंने अपनी टीम में लिया है, रयान विलियम्स को मैंने अपनी टीम में लिया है और लुक विल्सन, ये रहेंगे मेरे चार बॉलर्स। और ऑप्शन की बात करूँ तो आपके पास यहाँ पे विलियम्स का ऑप्शन आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ठाक ये बॉलर है। बाकी आप के विलियम्स को अपनी टीम में पिक कर सकते हो, ये भी ठीक ठाक बॉलिंग करते हैं, विकेट लेके आपको दे सकते हैं। बाकी यहाँ से आप प्रोविंडेस बहुत ही अच्छा बॉलर है, अगर इन्होंने एक मैच में दो विकेट लिए और एक मैच में तीन विकेट लिए तो आप ट्राई कर सकते हो अगर आप चाहो तो। तो करते हैं नेक्स्ट और बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइस के बारे में। ग्रेव्स को मैंने अपनी टीम में रखा कैप्टन, क्योंकि बॉलिंग और बैटिंग दोनों करता है, और ऊपर को मैंने अपनी टीम में रखा वाइस कैप्टन, ये भी बॉलिंग और बैटिंग दोनों करता है। तो टीम को करते हैं सेव और बात करते हैं फाइनल प्रीव्यू के बारे में। ये हमारी स्मॉल लीग की टीम रहने वाली, स्मॉल लीग और हेड टू हेड की सेम टीम को आप चाहो तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। अगर टॉस होने के बाद में प्लेइंग इलेवन आती है और प्लेइंग इलेवन के हिसाब से मैं अपनी टीम में एक या दो चेंजेस कर सकता हूँ। चेंजेस के बारे में अगर आपको जानना है तो आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर आपको टॉस होने के बाद में फाइनल अपडेट टीम दी जाएगी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की। तो सेकंड टीम की बात करते हैं फ्रेंड। तो विकेट कीपर सेक्शन में हार्पर को मैंने अपनी टीम में लिया। बैट्समैन की बात करते हैं वोल्टर, पेरी, थॉम्स को अपनी टीम में लिया। ऑलराउंडर सेक्शन में हुपर, ब्राउन और ग्रेव्स। बॉलिंग की बात करते हैं Kesrick William, S William, Ryan William और लुक विल्सन, ये रहेंगे मेरे चार बॉलर्स। कैप्टन यहाँ से मैंने रखा है ग्रेव्स को और वाइस कैप्टन मैंने अपनी टीम में रखा है पेरी को। ये दोनों आपको ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे। साथ साथ में ग्रेव्स तो बॉलिंग भी करते हैं, तो आपको बॉलिंग और बैटिंग में ये पॉइंट दिला सकते हैं। अब ये मैंने पूरी की पूरी टीम बनाई है DVE के फेवर में, क्योंकि हाई चांस है कि इस मैच को यही टीम विन करने वाली है। रेंजर्स की तरफ से मैंने सिर्फ चार ही प्लेयर को अपनी टीम में लिया। आप देख सकते हो हाई चांस है कि इसमें रेंजर्स की टीम साठ से लेकर सत्तर रन बना सकती है और रेंजर्स के सात या आठ विकेट भी गिर सकते हैं। अगर सात या आठ विकेट गिरते हैं तो हमारे पास सारे बॉलर्स हैं जो आपको विकेट में पॉइंट दिलाने वाले हैं। अगर रेंजर्स की टीम कम स्कोर पे ऑल आउट होती है तो ऊपर के जो बल्लेबाज है पीरे, आप यहाँ पे देख सकते हो ग्रेव्स और ऊपर, ये तीनों बल्लेबाज मैच को फिनिश करने वाले हैं। अगर ऐसा होता है तो ये टीम आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर सकती है। बाकी आप चाहो तो अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो। केसरिक विलियम्स को मैंने अपनी टीम में इसलिए लिया है क्योंकि एक से लेके अगर ये दो ओवर की बॉलिंग करते हैं और एक दो विकेट अगर गिरते भी हैं DVE के, तब भी ये आपको विकेट लेकर दे सकता है। साथ में केसरिक विलियम्स ऊपर बैटिंग करने आता है तो आपको बैटिंग से भी पॉइंट दिला सकता है। तो ये रहेगी हमारी सेकंड ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की टीम। थर्ड टीम की बात करते हैं फ्रेंड। तो विकेट कीपर सेक्शन में हार्पर को मैंने अपनी टीम में लिया। बैट्समैन की बात करते हैं वोल्टर्स, पीरे और थॉम्स को लिया। ऑलराउंडर सेक्शन में हुपर, ब्राउन और ग्रेव्स। बॉलिंग की बात करते हैं तो केसरिक विलियम्स, विलियम्स, डेस्पेस्चे और मैंने अपनी टीम में लिया है प्रोविंडेस को। ये रहेंगे हमारे चार बॉलर्स। कैप्टन यहाँ से मैंने अपनी टीम में रखा विलियम्स को और वाइस कैप्टन मैंने अपनी टीम में रखा हार्पर को। अब सिर्फ चार ही बल्लेबाज को मैंने अपनी टीम में लिया। आप यहाँ पे देख सकते हो DVE की तरफ से, क्योंकि अगर इस मैच में DVE की टीम सत्तर या अस्सी रन बनाती है, बहुत ही कम चांस है, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है इस मैच में DV की टीम हंड्रेड प्लस स्कोर करने वाली अगर पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिलता है तो। लेकिन क्रिकेट है, क्रिकेट में कुछ भी हो सकता है। अगर इस मैच में DV की टीम सत्तर या अस्सी रन बनाती है, अगर इतने रन बनाएंगे तो ये चार ही ऐसे प्लेयर हैं जो कि हर मैच में अच्छा परफॉर्म करते हैं। अगर ऐसा होता है तो मैंने ऊपर के बल्लेबाज ले रखे हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो रेंजर्स के हार्पर को ले रखा है, वोल्टर, थॉम्स और इसके बाद में बैटिंग करने आते हैं विलियम। तो इन चार मैंने ऊपर के बल्लेबाज को अपनी टीम में ले रखा है। अगर ऊपर के बल्लेबाज इस मैच को फिनिश करते हैं तो ये टीम आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर सकती है। अगर इस मैच में डीवीई की तरफ से अगर ये सत्तर या से बनाती है तो कन्फर्म है इस मैच में डीवीई के छः से लेकर सात विकेट गिरने वाले। अगर विकेट गिरते तो आपको विकेट में यहाँ पे सारे पॉइंट्स मिलने वाले, क्योंकि मैंने सारे रेंजर्स के बॉलर्स को अपनी टीम में ले रखा है। अगर एक दो विकेट गिरते हैं यहाँ पे रेंजर्स के तो आप देख सकते हो तीनों मैंने यहाँ पे ऑलराउंडर को ले रखा है, ये साथ में बॉलिंग भी करते हैं तो आपके विकेट लेके भी दे सकते हैं। तो अगर ये मैच ऐसा होता है कि इस मैच में डीवी की टीम हारती है और रेंजर्स की टीम विन करती है तो ये टीम आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर सकती है। विलियम्स को मैंने कैप्टन इसलिए रखा है क्योंकि दो ओवर की बॉलिंग करेगा, साथ में ऊपर बल्लेबाजी भी करता है, तो ये आपको बॉलिंग और बैटिंग से पॉइंट दिला सकता है। बाकी वाइस कैप्टन हार्पर को रखा है क्योंकि शानदार प्लेयर है और हर मैच में अच्छा परफॉर्म भी किया है, तो इसलिए मैंने अपनी टीम में हार्पर को रखा है वाइस कैप्टन। तो ये मैंने रेंजर्स की तरफ से टीम बनाई है, रिस्क की टीम है, बाकी आप चाहो तो अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो। बात करते हैं ऐसे फोर्थ टीम के बारे में। तो विकेट कीपर सेक्शन में हार्पर को लिया है, बैट्समैन में पीरे को लिया है, वोल्टर को लिया और विलियम्स को अपनी टीम में लिया है। ऑलराउंडर्स की बात करते हैं तो हुपर को और ग्रेव्स को। बॉलिंग में William, Kesrick William, Ryan William, Dale Pesce और लुक विल्सन, ये रहेंगे मेरे पांच बॉलर। कैप्टन मैंने अपनी टीम में रखा है पीरे को और वाइस कैप्टन मैंने अपनी टीम में रखा है विल्सन को। अब ये मैंने बनाई ऊपर के बल्लेबाज की फेवर में टीम और साथ में बॉलर्स की फेवर में टीम। आप यहाँ पे देख सकते हो सारे ऊपर के बल्लेबाज जो हैं उनको मैंने अपनी टीम में ले रखा है, जो कि ओपनिंग बल्लेबाजी करेंगे या फर्स्ट डाउन बल्लेबाजी करेंगे। अगर इस मैच में ऊपर के बल्लेबाज अच्छा परफॉर्म करते हैं और जो मिडल ऑर्डर में आते हैं वो बल्लेबाज जल्दी आउट होते हैं, तो आपको यहाँ पे अगर मिडल ऑर्डर के बल्लेबाज जल्दी आउट होंगे तो आपको विकेट्स में सारे पॉइंट यहाँ पे मिलने वाले। अगर ऊपर के बल्लेबाज अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आपको यहाँ पे बल्लेबाजी के सारे पॉइंट मिलने वाले। अगर ये मैच ऐसा होता है तो आपके लिए ये टीम अच्छा परफॉर्म कर सकती है। पीरे को मैंने अपनी टीम में कैप्टन इसलिए रखा है क्योंकि ओपनिंग बल्लेबाजी करता है और बहुत ही शानदार फॉर्म में, मुझे पूरी उम्मीद है इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकता है। रेयान विलियम्स को मैंने वाइस कैप्टन इसलिए रखा क्योंकि अभी एक भी मैच में इन्होंने इनका मैच ऐसा नहीं गया जिन जिस मैच में विलियम्स ने विकेट नहीं लिया। मुझे पूरी पूरी उम्मीद है इस मैच में भी एक से लेकर आपके लिए दो विकेट निकाल सकता है। बाकी आप चाहो तो कैप्टन और वाइस कैप्टन को आप अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो। तो ये हमारी फोर्थ ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की टीम रहेगी। फिफ्थ टीम की बात करें सेक्शन में, यहाँ पे मैंने रिस्क लिया है और जेम्स को अपनी टीम में पिक किया है। बैट्समैन की बात करते हैं वोल्टर को लिया है, थॉम्स को लिया और विलियम्स को लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन में ब्राउन ने हुपर और ग्रेव्स को अपनी टीम में पिक किया। बॉलिंग की बात करते हैं तो Kesrick Williams, Ryan Williams, Dale Pesce और विल्सन, ये रहेंगे मेरे चार बॉलर। कैप्टन यहाँ से मैंने अपनी टीम में रखा हुपर को और वाइस कैप्टन मैंने अपनी टीम में बनाया विल्सन को। ऊपर फर्स्ट डाउन की बल्लेबाजी करते साथ में बॉलिंग भी करते तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है कैप्टन और वाइस कैप्टन की चॉइस के लिए। अब ये टीम आपके लिए रिस्क रहने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर के बारे में, तो मैंने यहाँ से हार्पर को ड्रॉप किया और हार्पर फर्स्ट डाउन की बल्लेबाजी करता है और बहुत अच्छे फॉर्म में, आप चाहो तो अपनी टीम में हार्पर को पिक कर सकते हो, वो आपकी चॉइस रहने वाली है। सेकंड मेरा रिस्क यहाँ से प्लेयर रहने वाला जिसने मैंने मैंने अपनी टीम से किया ड्रॉप, वो है पीरे। पीरे का परफॉर्म मैंने आपको दिखा है, हर मैच में बंदे ने अच्छी बल्लेबाजी की है, तो हार्पर और पीरे को मैंने अपनी टीम से किया ड्रॉप। अगर इस मैच में जैसे आप देख सकते हो विलियम्स को लिए और डेस पेस्चे को मैंने अपनी टीम में लिया, अगर ये दोनों मिलके पीरे को जल्दी आउट करते हैं तो यहाँ से ऊपर को जल्दी बैटिंग करने का मौका मिल जाएगा। अगर ऊपर जल्दी बल्लेबाजी करेगा तो मुझे पूरी उम्मीद अच्छा स्कोर कर सकता है। अगर ऊपर से एक विकेट गिरेगा तो इस मैच में आपको जेम्स भी बल्लेबाजी करता हुआ दिख जाएगा। अगर ये भी बल्लेबाजी करके आपको 20 से लेकर 30 पॉइंट भी दिलाता है तो ये आपके लिए डिफरेंशियल पिक साबित हो सकता है। बाकी ब्राउनी को भी बल्लेबाजी करने का मौका मिल जाएगा। अगर ऊपर से एक विकेट गिरेगा तो साथ में ब्राउनी बॉलिंग भी करता है तो आपको बॉलिंग और बैटिंग से पॉइंट दिला सकता है। तो ये टीम मैंने थोड़ी रिस्क की बनाई है, हार्पर को ड्रॉप किया है और पीरे को ड्रॉप किया। आप चाहो तो दोनों में से किसी एक को या दोनों को भी अपनी टीम में ले सकते हो। अब यहाँ से हार्पर को अगर जल्दी आउट करता है या तो विलियम्स करेगा या विल्सन करेगा। हाई चांस है कि इस मैच में विल्सन हार्पर को आउट कर सकता है। विल्सन हार्पर को आउट करता है तो ये टीम आपके लिए अच्छा परफॉर्म कर सकती है ग्रैंड लीग में। बाकी रिस्क की टीम आप चाहो तो अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हो। वाइस कैप्टन भी मैंने विल्सन को बनाया, थोड़ा रिस्क है, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है इस मैच में एक से लेकर दो विकेट निकाल सकता है। लास्ट टीम की बात करते हैं फ्रेंड्स, विकेट कीपर सेक्शन में हार्पर को लिया है, बैट्समैन में वोल्टर, पीरे और थॉम्स को अपनी टीम में लिया। ऑलराउंडर सेक्शन में हुपर को लिया, ग्रेव्स को लिया। बॉलिंग की बात करते हैं तो Williams, Ryan Williams, Dale Peste, प्रोविंडेज और मैंने अपनी टीम में लिया लुक विल्सन को। अब केसरिक विलियम्स को मैंने अपनी इस टीम से किया ड्रॉप, आप चाहो तो अपनी टीम में ले सकते हो। कैप्टन यहाँ से रखा है ग्रेव्स को और वाइस कैप्टन मैंने अपनी टीम में बनाया हुपर को। तो ये हमारी लास्ट सिक्स ड्रीम इलेवन की ग्रैंड लीग की टीम रहने वाली। आपको एक भी टीम को कॉपी नहीं करना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपको अपने हिसाब से हर टीम एक या दो चेंजेस करने हैं। जो मैंने आपको वीडियो में बोला है आपको उसी हिसाब से टीम्स बनानी है, ना कि जो मैंने आपको टीम दिखाई है आपको इस तरीके से टीम बनानी है। जो मैंने आपको वीडियो में बताया आप उसी हिसाब से टीम बनाओ। मुझे पूरी पूरी उम्मीद है इस मैच में आप कुछ बड़ा विन कर सकते हो अगर आप वीडियो के हिसाब से टीम बनाओगे तो। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो भाई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर से कर देना। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद।